आदानिय सवाबती जी हमारी सरकार का तीसरा टम दूर नहीं है कुछ लोग इसे मोदी 3.0 कहते हैं मोदी 3.0 विच्षिक भारत की नीव को मजबूत करने के लिए पूरी शक्ति लगा दें अगले पांच साल में भारत में डॉक्टरी की संख्या पहले के तुन्ना में अनेक बड़ी अनेक गुना बड़ी मेडिकल कॉलीजों की संख्या बड़ेगी इस देश में इलाज बहुत सस्ता और सुलब हो जाएगा आदर ये समापती जी अगले पांच साल में हर गरीब के घर में नल से जल का कनेक्शन होगा आदर ये समापती जी आने वाले पांच साल में उन गरीब को पीएम आवास जो देने हैं एक भी बंचीत नहीं रहें इसका पक्का ख्याल रखाएगा अगले पांच साल सोलर पावर से बिजली बिल जीरो बिजली बिल जीरो और ठीक अगर आयोजन करेंगे तो अपने घर पर बिजली बना करके बेज करके कमाई कर पाएंगे ये अगले पांच साल का कारकम है आधनिय सभापती जी अगले पांच साल देश में पाइप से गैस के कनेक्शन पूरे देश में नेट्वर्क बनाने का परपुर्ट या प्रयास के आजाएगा। सभापती जी आने वाले पांच साल हमारी युवा शक्ति का दम पूरी दुनिया देखेगी। आप देखना आधनिय सभापती जी हमारे युवा स्टार्ट अप्स युवाओं के युनिकॉन इसकी संख्या लाखों में होने वाली है। और इतना इने टियर टू टियर ख्री सिटी नएने स्टार्ट अप्स उसकी एक नई पहचान के साथ उबरने वाला है। यह मैं पांच साल का चित्र मेरे सामने देख रहा हूँ। आधनिय सभापती जी रीसर्ट फंडिंग उसकी वृद्धि का प्रभाव। आधनिय सभापती जी आज मेरे मध्यंबर के लाखो बच्चे विदेशों में पढ़ने के लिए चले जाते हैं। मैं वो स्तिती लाना चाहता हूँ कि मेरे बच्चों के लाखो रुप्य बच जाएं। मेरे देश के मध्यंबर के सपने पूरे हो। बेस बेस युनिवर्सिटी मेरे देश में हो। उच्चतम सिख्चा उनको मेरे देश में मिले। और मेरे बच्चों का उनके परिवार का पैसा बचे। उसलिए मैं कहना था। अधर्णिय सभापती जी आने वाले पांच साल आप देख रहा कोई भी इंट्रेंडेस्टल खेल की कमपटिशन ऐसे नहीं होगी जुसमें भारत का जंडे हर जगा बढ़नत है। मैं देखने वाला हूँ पांच साल फेल जगत के अंदर दुनिया में भारत की युवागी शक्ति की पहचान दन है। आधर्णिय सभापती जी आने वाले पांच साल में भारत का पब्लिक ट्रांस्पोर्ट पुरी तरह टांस्पॉर्म होने वाला है। अगले पांच साल में गरीब और मिल्ल कास को तेल और शांदार यात्रा की सुविधाई बहुत आसानी से मिलने वाली है। तेज मिलने वाली है पूरी ताकत से वहता होने वाली है। अगले पांच साल में देश बुलेट ट्रेन भी देखेगा और देश बंद्य भारत ट्रेन का विस्तार भी देखाएगा आधनी स्वभवती जी अगले पांच साल में आत्म दिरबर भारत का भियान नई उचाई पर होगा देश हर छेत्र में आत्म दिरबर होता नजर आएग आधनीय सभावतिजी आने वाले पांच साल में मेड इन इंडिया सेमी कंडुक्टर दुनिया में हमारी गुण्ज वोगी जिसमें किसी न किसी भारतिय का पसीना होगा कि अधर्णिय सभ्ण दुनिया के इलेक्ट्रिक बाजार में एक नई गती का सामर्त आने वाले पांच साल में देखेगा अधर्णिय सभापती जी आज देश लाखों करोर रुपय का इंपोर्ट करता है अपनी उर्जा जरुतों के लिए हम जादा से जादा आत्मनिर्फर ब जरुताओं पर जो डिपेंड़न्स ही है वो कम करने वे सभल होंगे इसे कि इतना ही नहीं हादान जेश सभापती जी ग्रीन हाइड्रोजन भ्यान हम दुनिया के बाजार को लालाईद करने की दिशामें अगे बढ़ रहे है हमारा ग्रीन हाइड्रोजन और जरुतों को परपरटेशन में सस्ता मिले इसकी ववस्ता होगी आधनीय कि सभापती जी जब मैं 20% की बात करता हूं उसका सीधाल आप मेरे देश के किसानों को होने वाला है किसानों को नहीं पज़ती में देश की हजारों करोड रुपिया खाद देते हैं कि कृषी प्रदान देश तो कह का विचे जो नीतियों को लेकर हम चलते हैं हैडी बेल ओईल में मेरा देश बहुत एक आत्मत देरबर पांच साल में हो जाएगा और जो पैसा बचेगा मेरे देश के किसान की जिब में जाएगा जो आज विज़ेश के वाजार में जाता है आधनीय सभापती केमिकल की खे आधनीय सभापती जी नेचनल फार्मी बंडे से दुनिया के बाजार में भी हमारी उत्पादों की ताकत बढ़ने वाली है आधनीय सभापती जी युएन के माद्यम से मैंने मिलेट का भ्यान चलाया श्री अन्नत्र के राते आज हमने उसकी पहचान दी है मैं वो दिन देर दूर नहीं देखता हूँ जब कि आने वारे 5 साल में दुनिया के बाजार में सूपर फूड के रुप में मेरे गाउं के छोटे छोटे किसानों के दलख पायजा हुआ स्री अन्य दुनिया के बाजार में प्रतिष्टा होगी सुपर्फुड की प्रतिष्टा होगी हादनी सभाबती जी ड्रोन खेतों में एक नईस किसानों की ताकत बन करके उखने वाला है 15,000 ड्रोन दीदी का कार का मौल देनी हम लॉंच कर चुके हैं यह तो शुरुवात है आगे बहुत सफलता दिपती है आदनी सभाबती की हम नेनो टेक्नोलोजी को अगरिकल्चर में लाने में प्रवगब तक सफ सफलता पाई है और आज एक बोरी भर खातर लेकर के घुमने वाला किसान एक बॉटल के खातर से काम चला लेगा अधानिया सभाबती की सहकारी के अक्षेत्र में हमने एक नई मिनिस्ट्री बना ही है उसके पीछे इरादा है एक सहकारित्या का पुरा जना अंदोलत नई त पांच साल के भीतर बीतर वह पूरा हो जाएगा छोटा किसान को भी अपनी प्यादार को रख रहेंगी जगा मिल जाएगी इस भाव से बाजार में बेच नहीं चाहिए उसको जो बरबाद होने का डर था खतम हो जाएगा और किसान के आर्थिक ताकत बढ़ जाएगी पश हमारे पश्रू की संग्या है लेकिन दूद की उत्पादन का मैं हम इस त्रिपी को बदल देंगे फिशा रहेंगे एक्सपोर्ट करने की दुनिया में हम बहुत बड़ी तेजी से भी कास करेंगे ये भी मेरा प्रावी उस्वास है हमने एप्पियों की जो रतना का प्रारम कि दिया है अनुभव बहुत अच्छा है पांच साल के भीतर भीतर किसानों की नई संक्रण की शक्ति और क्रिशी उत्पादन में वैल्यू की ताकर ये लाप मेरे देश के किसानों का वश्वे मिलने वाला है आधनिया सभापती जी ट्वेंटी की सभलता ने साप कर दिया है और दुनिया में कोविट के बाद जो खुलापन आया उस खुलापन का सबसे बड़ा लाब हम लें देखा है कि विश्व का ध्यान भारत की तरफ जया है और इसलिए एक बहुत बड़ा ख्षेत्र टूरिजम आने वाले दिनों में होने वाला है और जो सबसे ज्यादा करके हम चल रहे हैं भारत एक बहुत बड़ा टूरिस्ट डेस्नेशन बने वाला है आदेडिया सवापती जी जिसका हिसाब के ताब पहले बहुत कम हुआ करता था जिसकी बाते सुरू करके हमारी मजाक उड़ाई जाती थी जब मैं डीजिटल इंडिया की चर्चा करता था जब मैं मैं फिंटेक की चर्चा करता था तम मैं जरा आउट अब बॉक के बाते कर रहा है वैसा लोगों को लगता था आउटडेटेड सोच वालों के लिए सामर्त का भाव था लेकिन मैं पूरा विश्वास से कहता हूँ आदारी सवापती जी आने वाले पांच वर्ष ड जाद उप्योग कोई करने का सामर्त के चिदेश में होगा तो हिदूस्तान लेटेस से लेटेस टेक्नोलोजिय को उप्योग मेरा देश करेगा आदेनी सभावती जी स्पेस की दुनिया में भारत का नाम रोशन हो रहा है हमारे वेज्ञानिकों का पराकम नजर आना वाला और आने वाले पांच साल का जो कारकम है न मैं आज उसको शब्दों में बयान ही करना चाहता हूं लेकिन विश्व को अचंबित करने की दिशा में हमारे विज्ञानिक स्पेस की दुनिया में भारत को ले जाएंगे यह मेरा पक्का विश्वास है आदर ये सभावत त्रहा अप में हमारे बेटियों के उत्तर्शी काफा लिए आदर ये सभावत दिनी ऐसे अनेग में खेत्र हैं जिस खेत्र में मैं साब देख रहा हूं आने वाले पांच सर साल भारत कभी हम सुना करते जिस्वाणिम्यूक था मुझे वो दिन दूर नहीं दिते जब पांच साल मे वो मजबुत नहीं आएगी और 2047 तक पहुंते पहुंते ये देश उस्वाने में को फिर से चीने लगागा उस विस्वास के दाज़ते हैं आदर ये सभावते लिए निक्सी धारत ये शब्दों का खेल नहीं है ये हमारा कमिट्मेंट है और इसके लिए हम समर्पित भाव से हमारी हर सांस उस काम के लिए है हमारी हर पल उस काम के लिए है हमारी हर सोच उस काम के लिए समर्पित है उसी एक भावना के साथ हम चले हैं चल रहे हैं चलते रहेंगे और देश आगे बढ़ता रहेगा